हलो दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि iPhone में से iPad में या फिर iPhone में से iPhone में आप Pinch के थ्रू कैसे photo को Copy-Paste कर सकते हैं आप देख रहे हैं टेकी प्रेशान तो चलिए देखते हैं दोस्तों अब हम देखते हैं कि आप iPhone to iPhone या फिर iPhone to iPad कैसे photographs है कोपी और पेस्ट कर सकते हैं वाया पींच के थू तो बिजिकली इसमें टर्मिनलोरजी यह है कि आपको जो भी दो डिवाइस के बीच में कॉपी पेस्ट करना है फोटोग्राफ सोगे रहे उसके लिए दोनों डिवाइस में आपको अपना सेम एपल आईडी कंफिगर करना है और दूसरी बात दोनों डिवाइस को सेम वाइफाई के साथ कनेक करना है तो यहां पर मेरे पास एक आईपॉन है और दूसरा आईपेड है मैंने दोनों डिवाइस को सेम एपल आईडी कंफिगर करके रखा है और दोनों को सेम वाइफाई नेटवर के साथ कनेक करके रखा है तो सबसे पहले आपको दोनों ड्यिवाइस में जाने है और एक सेटिंग को on करना है यहां पर जाएंगे सेटिंग और से इसे जनरल और जनरल में यहां पर एक option है hands-off आपको पर्टिकुलरी option जो है उसे on करना है यहां पर आप देख रहा है कि airplay and hands off तो इसे on करना है यहाँ पर देख रहे हैं कि दो सेटिंग से ट्रांसपर टू home phone and so basically यह सेटिंग जो है वो on होना चाहिए मेरे डिवाइस में अल्रेडी ओन है यह आईपॉन में भी on है और आईपेड में भी on है अब हम देखते हैं कि कैसे आप पिंच के थूर यहां से फोटो कॉपी कर सकते हैं और इसमें पेस्ट कर सकते हैं डाइरक्न प्यूसे बीक्शन है या तो जो भी छू बी अर्क rebellion यूपन करना वो और यह तोथ पहले तो मुझे यहां पर उसे आसे करना होगा तो यहां प्र आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ आ गया है, बनलब यह फोटा अब कॉपी हो गया और बाद में यहां पर मैं कोई भी supported application में paste कर सकता हूँ, for example, यहां पर मैंने message application open की और यहां पर मैं paste कर रहा हूँ, तो जब मैं यहां यहां आप जाहूँगा, तो यहां long press करूँगा तो paste का option आएगा, और आप देख रहे हैं कि यहां पे लिखा हूँ आ रहा है कि पेस्टिंग प्रोम आइपॉन 10X Max तो आप देख रहे हैं कि यह फोटोग्राफ मैंने यहां पे कॉपी किया और यहां पे यह पेस्ट हो गया अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक कर दीजे और चैनल को भी सब्स्राइब कर दीजे थैंक्स पर वाचिंग